नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पक्षा छटी का 6th class का 5th chapter जो की है राज्ये राज्ये याने state राजा याने king और एक प्राचिन गणराज्ये ठीक है गणराज्ये को समझ सकते हैं रिपब्लिक से ठीक है जैसे है रिपब्लिक डे इंडिया में कब म समझ सकते हैं गणराज्ये को तो सबसे पहले राज्ये को राज्ये क्या होता है यानि कि एक ऐसा भूभाव यानि एक ऐसा छेत्र जिसके चारो जिसके अपनी एक सीमा होती है ठीक है उसके अंदर एक राज्ये का प्रमुक होता है यानि जिसे हम आमतवर पर राजा कहते है और उसके अंदर अपनी एक सेना होती है और उसके पास अपना एक संप्रभू छेत्र होता है यानि कि जो छेत्र है इसकी मानली जी अगरी पुरा छेत्र है तो इसके अंदर जो भी चीजे होंगी वो राजा के द्वारा क्रिजवाई जाएंगी ठीक है जिस तरह के भी क्रिया और राजनीती के संस में जाते हैं तो राज़ा को हम एक बड़े करें जाता है जिस तरह से राजा का बारे में अगर अब अगर सुनते हैं तो राजा मतलब राजा का ही होता है रत यह राज्यली की वर्द्व मोंस बनता है जैसे हम आगे हम पढ़ेंगे तयास के अंदर तो हम अलग-अलग 100 के बारे में बढ़ते हैं तो आम तोर पर Generally हम देखते हैं कि राजा का बेटा ही राजा बनता है और किसी को राजा राज्य नहीं मिलता लेकिन गनराज्य में क्या होता है? रेपबिलिक में क्या होता है? कि जो राज्या का चुनाव जो होता है यानि कि कहें मुख्या का चुनाव राज्ये के मुख्या का चुनाव जनता द्वारा किया जाता है जनता कैसे करती है वो चुनाव के माध्यमजी करती है ठीक है चुनाव यानि कि मद दे कर अपना वोट दे कर तो फोट तो हम इसके बारे में यह पढ़ने वाले हैं कि इतिहास में राज्य कैसे बने ठीक है राज्य के मुख्या राजा होते थे ठीक है और वो किस तरह से बनते थे यानि कि राजा किस प्रकार से बना जाता है और हम इसमें एक प्राचीन घंड राज्य की बारत करेंगे यानि कि एक ऐसा राज्य एक ऐसी जगा जहां पर राजा चुना जाता है ठीक है तो आई चलाएगे बढ़ते हैं तो देखे जैसे इसमें ये संकर है दिन हम अपने वोर्ट का प्रीयुक्ष करते हैं अपने प्रति निधियों को चुनते है ठीक है प्रति निधि जैनि कि किसग वोट होते हैं मले के लिए हमारे छेत्र में यानि कि विदायक होता है उसके लिए MPs के लिए MP यानि कि राश्टे स्थर पे राज्जे के स्थर पे यानि कि हमारे छोटे स्थर पे हम देखें तो MLA के चुनाव होते हैं और बड़े स्थर पे देखें तो MP के लिए हम चुनाव करते हैं साथ-साथ हम निगम के भी चुनाव करते हैं अगर हम दिल्ली में रहते हैं तो नगर नीगम के चुनाव होते हैं, अगर हम गाउं में रहते हैं तो गाउं में आम तोर पर जो होते हैं वो पंचायत के चुनाव के प्रवाई जाते हैं, तो संकरन जो है वो उसको पता चलता है कि उसके आपे इलेक्शन हो रहे हैं, ठीक है चुनावी केंदर पर सबसे पहले पहुंचना चाहता है तो मतलब election कहा होते हैं चुनावी केंदर जो एक होता है जहां पर जाके लोग आप vote डालते हैं अपने घरों से निकलके इकटा होते हैं और आप इपना vote देते हैं ठीक है तो उसके समझ में तो वही उसके दिमाग में ओता है कि पुराने समय में साव्क को कैसे चुने जाते रहे होंगे टीक है दो इसी चप्तर में यही को Special ऑप प्राने समय पर कैसे बने हो था फिर कैसे किस अपने देश में देख सकते हैं प्रधान मंत्री को, जिसे हम प्रधान मंत्री के रूप में मान सकते हैं, आज की समय में, यानि की शाषक, यानि की राजा, राजा से भी इसका मतलब लगाते हैं, यानि की जो राजे का प्रमुक होता है, तो ये किस तरह से चुना जाता होगा यह किस तरह से इसका चुनाव होता हुआ इसकी बात इसमें की जा रही हूँ तो आज से लगबग 50 1000 वर्स पहले हम चुनाव और मर्दान के जरीए करते आ रहे हैं तो लगब पचास वर्सों से अपने जब देख रहे हैं जब से भारत पाजाद हुआ है 1947 1947 तो 1947 में भारत आजाद होता है ठीक है 1950 में भारत गणत अंत्र होता है यानि कि इस दिन हम अपना सम्विधान लागू करा लेते हैं और 1952 तक जाके कहीं भारत में पहले चुनाव हो पाते हैं ठीक है पिछले से 50-60 सालों से चुनाव के द्वारा ही हम अपने साशकों का चुनाव करते हैं कि हम पर कौन साशक करेगा इसका चुनाव हम कैसे करते हैं हर 5 साल में एक बार वोट दे कर अध्याय चार में हमने इसे पढ़ा कि जो संभवतल जनपद में लोग कैसे अपने राजा को चुनते थे जन यानि की लोग द्वारा चुने जाते थे राजा संभवतल में पढ़ते हैं में 3,000 साल पहले राजा के बावने की पर करिया में कुछ परिवर्तन दिखाये देते हैं लेकिन 3,000 साल पहले का का अगल में में पढ़्रात देके में उसे हुआ ऑल वह बड़े बड़े यग आयोजित करवाया जाते थे यग जलाने के एक धार्मिक कर्मकांड है जिसमें बीच में आग जलाई जाती है केवल आग जलाने का प्रोसेस में बीच में आग जलाई जाती है और एक बड़ा अनुस्थान करवाया जाता है यानि एक बड़ी पूजा का आयोजन करवाया जाता है तो इसमें क्या होता है र इसके अंदर वो अपनी पूरी शानो शौकत दिखाते हैं ठीक है शानो शौकत दिखाते हैं और इसके अंदर क्या होता है जो सबसे प्रसेदी यग हमें देखने को मिलता है वह होता है अश्रुमेव्यगी अश्रु का मतलब घोड़े से है ठीक है जो घोड़ा होता है ठीक है यानि अगर मान लो कोई घोड़े को नहीं पकड़ रहा है, तो जितनी दूर तक घोड़ा जाएगा, वो सारा छेत्र जो है, उस राजा का माना जाएगा, जिसमें अस्मेव यग कराया गया है, अगर किसी ने घोड़ा पकड़ लिया, तो वो आपस में लड़ाई करेंगे, ज इससे कि आप भगवान राम के इसमें देखते हैं, ठीक है, जानि कि भगवान राम ने भी यश्मेव यग करवाया था, और उनके जो दो पुत्र थे, लव और कुष, उन्होंने उसको पकड़ा था, और उसके बाद उन दोनों के बीच में, बाकी जो भगवान राम की सहना थी, उनके बीच में, और लव और कुष के बीच में, युद्ध छुलता है, ठीक है, तो आगे चलते हैं, उन्हें घोड़े को छोड़ दिया जाता था, ठीक है, और एक साथ में, जहां तक भी जो घोड़ा जाता था, उसका छेतर, जो है, राजा का माना जाता था, ठीक है विशेष्ट प्रोहित होते थे यानि कि विशेष्प्रकार के पंडित होते हैं उनको बुलाया जाता था और वो इस यग को संपन करवा जाते थे आम लोगों को इससे दूरी रखा जाता था इसके अंदर जो थे जो बाकी सारे संभानित लोग उजवाते थे वो उपहार लेक राजा होते थे उनको भी इसी में संभानित करवाया जाता था ठीक है यह अश्मेव यग कराने वाले राजा को जोसे मैंने बहुत सत्तिसाली माना जाता था ठीक है इसमें सभी राजा आमंत्रित के जाते थे और साते-सात वो उपहार लाते थे यानि कि इसमें वो सभी रा राजा है ठीक है और इसके बागी सारे और अन्य राज्य ठीक है तो ये बड़ा राजा जो है अस्वेव्य के करा रहा है और छोटे सारे इसके लिए तौफिल लेकर आ रहे हैं तो क्या है इन सभी आयोजनों का एक मुख्यस्तान होता था और उसमें जो है दाज सिंगासन होता था इस पर बाग की खाल से एक विशेष आसन बनाया जाता था इसमें जो मुख्य राजा होता था वो एक विशेष प्रकार की यानि कि कहें एक विशेष प्रकार की गदी पर बैठता था जो की बाग की खाल से यानि की जवसे हम जंगल के राजा शेर होता है उस तरह कुछ दिखाने का प्रयास किया जाता था कि सबसे वल्चाली जो है वो मुख्य राजा है युद्ध के छेत्र में भी राजा का सार थी और जो कि युद्ध के छेत्र में भी वो राजा का जैसे युद्ध अगर लड़ने जा रहा है राजा तो उस गद्धी के साथ ही जाता था अबस यग ग्योत्टे थे हैं वह एक राजा का जो राजा होताथ था उसके विजीयों का गुडगान करने के सात्में रहते थे खुजञतото है वो क्या करते थे साथ-साथ राजाओं के गूमते थे और उनका गुडगान करते थे जैसे कि आप बहुत सारे कविताएं पढ़ते होंगे इन्हें हम राज कभी भी कह सकते हैं यानि कि राजा के शैपर जो कभी होते थे और राजा के बारे में ही लिखा करते थे इसमें राजा के जो सगे संबंदी होते थे जो राजा के सगे संबंदी होते थे खास कर उनकी रानिया और उनके पुत्रों में और छोटे-छोटे अनुस्थान करने होते थे अन्य सारे आमंत्रित राजाओं को काम सिर्फ बैठ कर यग को पुरी परकिरिया को देखना बार होता था यानि कि जो अन्य राजा यानि कि जो एक बड़ा राजा उसके बाके सारे चोटे राजजी जो उसके होते थे अधीन राजजे उन सब को बुलाया जाता था और उन्हों सब क्या करते थे कि वो उपहार लाते थे और देखते थे ठीक है और राजा के उपर जो पुरहीत होते थे यानि जो पंडित होते थे वो क्या करते थे जलका छेड़काव करते थे और साथे साथ अनुस्थान यानि की पूजा को कहते है वो एक पूजा की प्रकिरिया होती है तो पूरा जो आयोजन कराए जाता है उसके जो देखने वाला होता है वो पुरोहित होता है और उसके अंदर जो मंत्र पढ़ने काम करते थे वो पुरोहित ही करते थे और जो ish, यानि कि जो west समाथ से लोग आते हैं, जो वेपार करते हैं, वो होती होता है हिने उपहार लाते थे राजा के लिए और जिने प्रोहिद के द्वारा शुद्र मानते थे, उनको अनुस्थानों में सामिल नहीं किया जाता था जो इनको मान ज enfermed थाता । य नीचे वाली लोग य भी अ πά तो इसमें सामेर नहीं करायाता था नहीं होने दे जाता था यगय के अंदर आई इसके बार हम देते ही आगे थोड़ा समझते हैं कि वंड विवस्था चया है ये वंड क्या होता है हम खास करीक उत्रभारत में जीभाध बहुना कि खास करी के खास के वह वहारत है जो गंगा-यमनाक वाला छेत्र है और हम इसको हम ले सकते हैं आर तके रही है व्ची, ब्ऱ हर्यानił चबकन्य पी अननिकल रही और दिल्ली वाला छेत्र कर्द हर्याना कम开च क्षेत्र तो इसके अंदर क्या देखते हैं कि इसके आज पासी कई ग्रंथ रचे गए सबसे पहले जो ग्रंथ रचा गया वो रिगवेद है हमार पास वेद कितने हैं हमार पास चार प्रकार के वेद है तो सबसे पहला वेद जो था वो रिगवेद था ठीक है जो कि प्रहुत द्वरा रचित भीवन प्रकार के अनुस्थानकी विदिया बताए गई है, जो कि अनुस्थान, किस प्रकार से पूजा पत्वत्ति कई जानी है, उसके बारे में बताए गया, झालि कि जिसे पंडित लिए करना साभ ऑग ब्रामन टीक है जिन पंदित के नाम जांते है वर उसके बाद धाए शत्री यह जिनका काम था राक्षा करना फिर शुद्र तो जैसे आप समझ रहे, वहता है कि यह बाकी लोग पूइ सहरश्वर सपर्ःति जो है वह की ब्राह्मनों को मालन दाता था और फिर इसके बाद आते थे वयष्य, इसके बाद आते थे चhtri, फिर इसके बाद आते थे वयष्य, ठ है goals काBir थे वयपार करना और फिर शूद्र का काम हjungता था इन थीनों की सिवह करना ते लेकिन इसमें सबजые उपर वाले जो लोग होते थे, वो रामन के लोग होते हैं ठीक के इस्समाज का को समून बने- isस्के इंदर की इस्के इंदर क्या था, कि कई समू बने ? घाल Small existsते जो कृषक थे और आसे लोग ते जो क्रिशक थे और उनके पास काफी ज़्यादा पैसा था और कुछ वइपारी थे उनके पास भी काफी पैसा था दूसरी और ज़ो परशुपालक थे यानिकि जिसे मान सकते हैं, जो मूर्तियां बगरा बनाते हैं, और जिसे मटके बनाने वाले लोग हो गए, और श्रम है कि जो महनत करें कमाते हैं, अपना श्रम के अवस्वाधार पर कमाते हैं, तो यह किसी रूप से अमीर नहीं हो सकते हैं, मसली पगड़ने वाले लोग, सिकार करने लोग जो थे क्या दैब कि निर्जन थे अपने शारीच महनत से कमाया करते तो ओगे चलते हैं अशुआ और आजी ही हसाती शा पूहीत वह आं पुरहीत लोग थे या पनित लोग थे उनसा में क्या चार वर्ण में वाज़ित कर लिया यानि कि जो उस् sentiments के प्रोहित लोग थे, यानि कि जो उच्छवरक के लोग थे, उन्होंने क्या किया? इसके चार वर्ग में वजित किया जिने हम वनवस्ता कहते हैं, इसके अनुसार प्रतियेक वर्ण के अलगलग कारेन कराना और उनका गैद परशर यह पर यह पक्त कराना गैजिक के नहीं हम यह प्राह्म प्रोहित करते हैं उनcken क्या मिलता था उसके बदले में उपहार यानि कि जिसके पास भी जिसके लिए यग करेंगे जिसको भी वेद की शिक्षा देंगे वो इनको क्या देगा उपहार देगा उनके महनताना के रुप में यानि इनके जो कमाई होगी वो किस से होगी उपहारों से होगी और दूसरा स शासको बीचे मुख्य अंगी स्थान पर 1 स्थान था पहला स्थान यापर यहीं पैस जो कॉनुन बना रहा एक एक इस्थान काम हो तो कgangen को लागत कर हो इसमें घ необходимо क्या कहतेी था ससब को बातौ विश्षर कुछ कहा दो स्थान आध्य तह दो करते सैं कुछ बड़े कृषक थे, पशुपालक थे, यानि कि वो जिनके पास अपने जयमीने थी, कुछ पशुपालक थे, जिनके पास बहुत ज़दा पशुथे, और कुछ व्यपारी आते थे, और शत्रिये और वैश्ये दोनों ही यग करने का अधिकार प्राब था, यानि कि जो श शुद्र, शुद्र थे, इनका काम क्या था, तीनों बड़नों की सेवा करना, यानि कि ये सर्विस करते थे, तीनों लोगों की सेवा करते थे, इन्हें किसी भी अनुस्थान करने का अधिकार नहीं था, यानि कि पुजा पाठ्यम भाग नहीं ले सकते थे, और प्राय जो और पुरहितों के निर्धारन किस से होजाता था जल्म से जल्म के आधार पर सबका पुरहितों के दवार ये बताया गया पहले तो काम कि आधार पर सबका बाद भाटा गया लेकिन इसका निर्धारन अब जल्व से होने लगता है अधार पर होता था, उधारन के तौर पर ब्राह्मन के जो माता-पिता हैं, उनके संतान ब्राह्मन ही होगी, यानि उसका काम क्या होगा, उसका काम उसके जन्म से निर्धारन होगा, यहाँ पर क्या काम करेगा, वो वही काम करेगा, जो उसके माता-पिता करते आए, यानि कि यग करेगा, वेदों का ग्यान प्राप्त करेगा और साथ में उपहार की प्राप्ती करेगा, यानि कि अपनी जीवी का उपहारों के अधार पर चलाएगा, उस बाद में कुछ लोगों को अचुद भी माना जाने लगा, यानि कि शुद्र के जो थे वो सेवा करने वाले मिलते हैं, यानि कि जो आम तरवर समाज से दूर रहते थे, साथ में वो लोग भी आते थे, जो शवा को जलाने और दफनाने काम करते थे। इन्हें क्या कमान जाता था इन्हें अपवित्र माना जाता था। इसलिए यानि शुद्रों को तो इतनी इतना इतना था कि वो सेवा कर सकते हैं और सीवा करके अपने धन अरजन कर सकते हैं लेकिन यह जो अछूत लोग आया बाद मैं जो बना एक समाज वो क्या था वो अलगा समाज से कटाव़ गया, यह में जाला था सिकारी लोग थे, जो कि समाज से अलगी रहते थे, और भोजन संग्रहक लोग थे, यानि कि जंगलों से बरहते हैं, पहितने दंग संग्रहक करते थे, इनको अलगी कर दिया गए, समाज से, और इनहें अपवित्र समझा जाने लगा, वह समझा alaka in जिं तो इन्हों ने जो इस ववस्था जो बनी हुई थी इसको स्विकार नहीं किया और कुछ राजा जो है स्वेम को प्रोहित्तों से भी स्रेष्ट माने लगे थे ठीक है बाद में कुछ राजा ने क्या कहा कि हम सक्तिशालिय हैं ठीक है तो हम इनसे स्रेष्ट हैं कुछ लोगों ने जन्म के अधार पर इस वन्वस्था को सही नहीं माना, यानि कि कुछ बात में ऐसे बुद्ध जी भी हुए जो उन्म ने इस वन्वस्था को नहीं माना, यानि कि जन्म के अधार पर जो वन्वस्था को सही नहीं माना, इसको कारे के अधार करने की बात की काम के अधार कर लोगों के बीच में भेदवाओ नहीं किया जाना चाहिए जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुस्थान संपन कराने का अधिकार सबका हो जबकि कुछ लोगों का ऐसा मानना है जो भगवान की भक्ति, यानि की पूजा करने का यानि कर्म कांड करने का अधिकार सबको मिलना चाहिए पही λोगों ने अच्छूतों की अलोचना की कई लोग जो थे वो ऐसा मांदे है टे कि अच्छूत जो है कोई यह हमारा U浦 से इस तरह का कुछ भारत की तरफ जाता है ढ Source उस तरह के कुछ किह श्थमें निमें दया भारत वी थे तो यह वाला झरे है यहाँ पर तो यह गुंदी यहां से निकल रही है जो इस वाले चेट्र यहां पर क्या था कि यहां की जो समाजी कार्थिक आर्समानता थी यानि कि यहां की लोगों में जो इस तरह की आर्समानता यहां पर आपको इतना ज्यादा प्रभाव नहीं दीखेगा यहां पर जो है आज भी आप देखेंगे तो यहां पर आज भी आप देखेंगे तो यहां पर ज्यादा भीदवाव नहीं किया जाता है खासकर धर जाती के आधार पर या फिर बढ़न के आधार पर अगया बढ़ते हैं गला टापक हमारा जनपद तो जनपद जो है जनपद यानि कि जन का मतलब है लोगों से और पद का मतलब है उनके बसनी से यानि कि जनपद तो जनपद कैसे बनी होंगे? इसकी बात करें जहां पर लोगों ने बसना शुरू कर दिया वो जन्पत बन गया है जन्पत का अर्थ आज के संदर में आप जिलो से लगा सकते हैं जैसे आप कहीं भी जाते हैं तो आपको जिला पूछा जाता है जैसे कि कहीं भी आपको गर पदिर जिले लिखना सबसे ज्यादा ज़रुरी होता है जिले जिले राज्य को संन सोब हो अगता जिलेरों हम जिले के अंदर मान सकते हैं कि जादा लोग आते हैं एक गाउं होता है गाउं के उपर तहसील होती है फिर इसके उपर जिला होता है फिर जिले के उपर एक राज्य होता है फिर इसके उपर देश होता है इस तरह सिंप जो इन डियाग्राम में से समझ सकते है तो यगों के के बारे में तो महायग होते थे उसे कराने वाले राजा आप क्या थे जन के राजा ना होकर आप जन पदों के राज हो सकते हैं यानि कि जन का मतलब होता है एक छोटे लोगों का समू होता है उसको हम जन के रूप में जानते हैं जो लोगों का समू होता है वही जन क्यालाता ह और जो राजय लोग थे, जन्पद ओक्रू आि जन्पद हों कि राज उसके लोग, आस्थनले अब étant बस गयों तो उन्हें जन्पद के रूप में जानते। आप दाशा, बर वह लोड ले देखे राजा मानेच जाने लगे थे। जणपध की साप्धी गर्थ है ये जवाद पुरानी चिज़ों यहां जन बशने के जगह होती, उसे ही जनपध कहते हैं। यानि कि उन्हें खुदा और उसके अंदर देखना चाहा उच अप्षिश प्राप्थ हुए उसके अधार पर अपनी बात कई जो दिल्ली के अंदर कभी आप आऊ गए थे पुराना किला है तो पुराना किला और उत्तर प्रदेश का मेरट के पास एक हस्तिन अप्र और एटा के पास जो है अजन्ती खेडा इसमें प्रमुक है जहां पर खुदाई की गई तो प्रतलता है क्या कि लोग जो है जोपड़ी चा़ है जोपड़ी है और गंडा तिल और सरसों जैसी फसलों का उगाते थे और साथ ही इनका उभॉक करते थे if this ins no कि जो फसले है इससे परिचित थे और इस तरह के खाना खाया करते हैं तिक यह मिट्टी का आप दीख रहे हैं मिट्टी का बरतन है लोग मिट्टी के बरतन भी बनाते थे आस से 3000 साल पहले की बात की ज़री तो इसमें कुछ घूसर और कुछ लाल रंका भी होता था कई पुरा और इसमें आम तोर पर सरर्रेखाव में जमित आकरतियां यानि कि जमेट्री की जो आकरतियां होती है उसको उकेरा गया है अब जन से क्या बना महाजनपत अब जन से क्या बनता है महाजनपत यानि कि जन लोगों का समूः कुछ लोगों का समूः महाजनपत यानि कि च्ट जिला होता है लेकिन बडा जिला होटा है तो इस चोटा जिला क्या बन गया एक बड़ा जिला है या राज्य की रूप है थुट जा माय डितन की पशेयो यान हई जब साशक आ गया है तो उंहों कि कुछ लोगत बहुत ज़धा अफिर हो जाएंगे और साथी कुछ इस लोग बहुत ज़दा ताकतवर भी हो जाएंगी, तो इन्हें क्या कहने ज़र जाने लगा, जहां पर ज्यादा लोग हो जाने लगे, महाजनपत कहा जाने लग गया, तो महाजनपत कहा जाने लग गया, और इसमें अधिक तर जो महाजनपतों की एक राजधानी भी होने ल जहां पर ज़्यादा लोग रहते थे और जहां से पुरे महा चंदपत को कंट्रोल करना आस्थान होता था उसी को राजधानी कोशित कर दे जाता था ठीक है तो